हाँ तो दोस्तों, Tata Power के क्वार्टर टू के नंबर्स आ चुके हैं, तो उसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको Tata Power के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, यहाँ पर अगर हम रेवेन्यू के नंबर की अगर हम बात करेंगे तो ये नंबर क्वार्टरली बेसिस पे तीन परसेंटेज से कम हुआ है और ये नंबर आया है फोर्टीन थाउजेंड थर्टी करोड़ पे। तो देखिए, पर्टिकुलरली अगर हम देखेंगे तो ये क्वार्टर में हम रेंज देखते हैं तो वहाँ पे थोड़ी सी पावर डिमांड कम होती है, तो उसकी वजह से रेवेन्यू का नंबर हमें यहाँ पे कम होता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी की बात करेंगे तो ये नंबर पाँच परसेंटेज से बढ़ा है और ये नंबर आया है 935 करोड़ पे। तो डेफिनेटली देखा जाए तो प्रॉफिटेबिलिटी पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखेंगे तो कंपनी के लिए क्वार्टर काफी अच्छा रहा है। अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस पर अगर हम बात करेंगे तो 43 परसेंटेज से यहाँ पे कंपनी के रेवेन्यू के नंबर्स बढ़े हैं। अगर हम अमाउंट वाइज अगर हम बात करेंगे लगभग साढ़े चार हजार करोड़ से यहाँ पे कंपनी के जो रेवेन्यू के नंबर्स हैं वो हमें बढ़ते हुए नजर आए हैं। अब अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस के प्रॉफिटेबिलिटी की अगर हम बात करेंगे तो ये नंबर 85 परसेंटेज से बढ़ा है और ये नंबर आया है 935 करोड़ पे। तो ऑलमोस्ट अगर हम देखेंगे जो नेट प्रॉफिट का नंबर है वो ऑलमोस्ट हमें यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी का डबल होता हुआ नजर आ रहा है। तो ऑल ओवर देखा जाए तो रेवेन्यू पॉइंट ऑफ व्यू से हो या प्रॉफिटेबिलिटी पॉइंट ऑफ व्यू से, तो दोनों ही पॉइंट, दोनों ही पॉइंट ऑफ व्यू से कंपनी के नंबर्स हमें यहाँ पे अच्छे नजर आते हैं। और जिस तरीके से अभी यहाँ पे जो ट्रेडिशनल पावर बिजनेस है उससे यहाँ पे रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर यहाँ पे कंपनी का शिफ्ट हमें नजर आ रहा है। जिस तरीके से नई नई यहाँ पे तरीके के ऑफ ग्रिड सॉल्यूशन यहाँ पे कंपनी लॉन्च कर रही है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से डेफिनेटली ये बिजनेस आने वाले टाइम पे काफी अच्छे तरीके से हमें ग्रोथ हुआ नजर आएगा। और उसके अलावा अगर हम देखेंगे जो इलेक्ट्रिक स्टेशन जिस तरीके से स्पीड से कंपनी लगा रही है तो वहां पर भी एक अच्छा पोटेंशियल हमें बिजनेस का नजर आता है। तो डेफिनेटली यहाँ पे मेरे ख्याल से Tata Power के नंबर्स अच्छे हैं और अभी 225 के लगभग ये स्टॉक अभी ट्रेड हो रहा है, लगभग आई थिंक 280 या 290 के लगभग का ऑल टाइम हाई ये स्टॉक ने बनाया था। तो वहां से अगर आप देखोगे तो ऑलरेडी अराउंड ट्वेंटी परसेंटेज का करेक्शन हो चुका है और यहाँ पे इन अ वे कंसोलिडेशन हमें देखने को मिल रहा है। मेरे ख्याल से लॉन्ग टर्म पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे यहाँ पे कोई इशूज Tata Power में नजर नहीं आते। लगता है कि यहाँ पे एक हाई डिजिट में यहाँ पे आपको जो कंपाउंडिंग है वो आपको यहाँ पे मिलेगी। मुझे लगता है कि लगभग 14-15 परसेंटेज से यहाँ पे आने वाले 3-4 साल में कंपनी ग्रो कर सकती है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से आपने यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहिए। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि Tata Power के क्वार्टर टू के जो नंबर्स हैं वो आपको अच्छे समझ में आ गए होंगे। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.